इनके लबे रंगी की लिठा बढ़ें ती के विष्टी में जा आसिव भाई हैं बहुत दिन से कमेंड में और एमेल में एक सवाल को बार बार रिपीट कर रहा हैं बहुत बेचेन हैं और इन्होंने पहले ही वाज़े कर दिया कि मैं कोई यानी ओपरेटर नहीं हूँ और ना मैं कोई डिस्टीबीटर हूँ मगर यह पूछना चाहते हैं कि कैश बैक कले न जाइज है या न जाइज है कि लोग मुबाइल के अंदर रिचार्ज करते हैं और उसके बदले में उनको कुछ पैसा वापस आ जाता उस पैसो को रख सकते हैं और यह को डिस्टीबीटर नहीं सरफ एक सवाल करना चाहते हैं तो ऐसा नहीं है कि डिस्टीबीटर हो या नहीं सवाल तो डिस्टीबीटर भी कर सकते हैं और आम आदमी भी कर सकता है इसमें तो कोई हराजवाली बात नहीं है और इसी से मतलिक एक और यूजर हैं जिनके आईडिश शेख नाम से बनी है आगे पीछे नाम और नहीं है यह पूछने चाहता है केबल नेटरक चलाने वाले की कमाई जाइज है ना जाइज है यानि केबल जो इडिश्टी वी वगेरा लगाते हैं इनका काम तो सबसे पहले केश बेक की बात करें तो मुबाइल के अंदर वापस आने वाली जो रकम होती है जिसको आउन जुबान में केश बेक कहा जाता है यानि आप अगर कोई समान खरीदेंगे और उसके बदले में वो कमपनी जिसका आप अप अप्लिकेशन इस्तिमाल कर रहे हैं अपनी मरजी से वो वापस कुछ रगम देगी तो इसका लेना बिल्कुल जाइज है इसके अंदर किसी तरह की कबाहत नहीं अब रहा है कि इसका मालिक कौन होगा जिस कस्टुमर का रिचार्ज करा या फिर दुकान वाला तो इसका मालिक वो होगा कि जो एप्लिकेशन को इस्तिमाल कर रहा है और कमपनी ये केश्वेक उसको दे रही है मिसाल के तव पर अगर कोई 100 रुपे के रिचार्ज कराने जाता है और दुकान वाले ने उसका 100 रुपे के रिचार्ज करा तो उस शक्स को 100 रुपे के बदले पूरा 100 का समान दे दिया आया इब उसका कोई ताल्लु क्वै नहीं है तो उसका मालिक वो होता है जो आपको इस्तिमाल कर रहा है और इसका लेना भी बिल्कुल दुरुस्त होता है और केबल ओपरेटर के तालुक से अर्ज ये है कि इसके बारे में मैं एक वीडियो पहले बना चुपा हूँ यानि नाई की कमाई और हराम हलाल सूध खाने वाले की कमाई और इनके घर का खाना तो आपने कोचे केबल ओपरेटर के तालुक से तो इनका काम तो नाजाईज है यानि ये काम जो टीवी वगेरा चलाना गाने वगेरा को सैट करना डिश टीवी जिसको बोलते हैं इसके अंदर उमोमन बे हाय, बे पर्दवी मेजिक होते हैं, अब अगर चे कोई ये कहेगे, मैंने न्यूस के लिए लगवाया है, किसके लिए लगवाया है, इसका लगाना और लगवाना दोनों नाजाइज और गुना है, और इससे हासिल होने वाले पैसे भी नाजाइज है अब इनके घर के खाने के तालुक से वही वीडियो जो भी मैंने बताई, डिस्क्रेप्शन में उसका लिंक अगर मिल जाए तो ठीक हैं, नहीं मिले तो आप उसको तलाश कर लें, कि जो सूद खाता उसके घर की दावत का हुकम, और जो नाई हजरात होते हैं, उनके घर की कैसा, तो जो कायदा उसके अंदर बयान किया गया है, वो इक कायदा यहां पर है, केबल ओपरेटर के तालुक से, कि उनके घर का खाना खा सकते हैं, या नहीं खा सकते हैं, तो उसको आप देख लेंगे, वही हुकम यहां पर होगा, बाकि केबल ओपरेटर का काम यह कि मर्जी है मगर यह मर्जी गुनहा के ओपर है इसकी छोटी सी मिसाल एक दूँ अगर वैसे तो समझे में आएगी नहीं जो कोईबल ऑपरेटर नोंगे लेकिन फिर भी आवाम को समझाने के लिए कि अगर कोई शख्स मुझस से कहे कि आप मेरे साथ थोड़ी मदद करो मुझ जब कोई शख्स आप से छटरी लगवाने के लिए आएगा वो कहेगा भाई मेरी मर्जी है आप इसो लगा दें तब आपको शरीयत याद नहीं आएगी तब आप यह कहेंगे नहीं उसने अपनी मर्जी से लगवाई हमारा क्या कसूर तो उसने अपनी मर्जी साथ आपको इस टीवे लगा दें तो उसके कहने के बावजूद भी लगाकर उसकी मदद करना उसको गाने वगेर दिखाने में फिल्म दिखाने में मदद करना ये तब भी न जाएजी जिस तरह चौरी में मदद ना जाएजी अब बहुत सारे लोग यह कहेंगे कि अगर हम नहीं लगा तो कोई दूसरे लगा देगा तो भाई आपको अपनी फिकर करनी है अपनी कबर की फिकर करनी है दूसरे लगा देगा उसका तालुक और उसके अल्ला ताला का मामला उसका हिसाब उसकी कबर अपने साथ है जिनका सवाल उनके लिए अरजी जिनकी समझ में आजा उनके लिए अरजी आप सिरफ अपना देखें कि आपको अल्ला ने यह हुकम दिया है कि आप हलाल खाएं और हलाल रोजी ही कमाएं अगर कोई दूसरा नहीं समझता है यह श्क्स कहीं और जाके लगवालेगा तो कम से कम आपका गुनाह जारी है तो बंद हो जाएगा कि जो इस काम में मदद करेगा ये लोग जब तक उससे फैदा उठाएंगे जब तक का जाब इसको केबल उपरेटर के उपर रहेगा तो कम से कम ये महफूज रहेगा अब अगर दूसरा नहीं मानता है दूसरा नहीं समझता वो लगाता है वो उसकी सरदर दी आप उसकी जिम्मेदार ना बने यारन नाजाई उती इस में खास कोई कैबल उपरेटर के साथ एक और भी काम हाता है जैसे मुबाइल वगिरh इन दर गाने डाँनलोड करना